नमस्कार, मैं हूं राहुल तिवारी और आप देख रहे हैं Arth Parkash TV. CHANDIGARH इस समय सुशासित भारत में सबसे पहले नंबर वन पर आया है। मैं आपको बता दूं, ये राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के बीच की एक होड़ होती है जिसे पब्लिक अफेयर्स सेंटर द्वारा नापा जाता है और उनके द्वारा आए 2020 के इंडेक्स में CHANDIGARH नंबर वन पर आया है। पर इसके पीछे की सच्चाई मैं आपको बताता हूं, चाहे वो एमसी हो, चाहे वो प्रशासनिक मामले हों, चाहे वो we careful का नारा देने वाली CHANDIGARH पुलिस हो। अब बात करते हैं CHANDIGARH पुलिस की। CHANDIGARH पुलिस इस वक्त सोई हुई है। CHANDIGARH में आए दिन लॉकडाउन के बाद से क्राइम रेट दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है। आप अखबार उठाइए, न्यूज़ चैनल्स को देखिए, लोकल जितने भी न्यूज़ चैनल्स हैं, लोकल जितने भी अखबार हैं, उन सब में आए दिन क्राइम की एक से दो घटनाएं आपको ज़रूर मिलेंगी और वो भी छोटी घटनाएं नहीं मिलती, बड़ी घटनाएं, गैंग वॉर, गोलीबारी, किसी को भी कहीं भी चलते आम आदमी को गोली मार देना, ये CHANDIGARH में इस वक्त एक आम मुद्दा हो चुका है। लड़ाई, लूटपाट, ये तो इस समय CHANDIGARH में एक बहुत ही छोटी सी चीज़ें रह गई हैं। बात करूं शुक्रवार की ही, जब सुशासित में CHANDIGARH को नंबर वन पे रखा गया तो राम दरबार में शाम के समय एक व्य-, एक लड़के के घर में घुस के उसके ऊपर चाकुओं से हमला किया गया और इस सब में लड़के के पिताजी जब बीच में आए तो उसके पिता को मार दिया गया और CHANDIGARH पुलिस के हाथ में फिर भी कुछ नहीं था। अगर बात की जाए इस महीने की, बीते महीने की हुई क्राइम की घटनाओं की, तो मैं आपको बता दूं सेक्टर 22 में जो फिलहाल ही अभी ताज़ा मामला था जिसमें पंजाब के फूड टेक्नीशियन को गोली मारकर जख्मी कर दिया गया था और सोपू पार्टी के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष और लॉरेंस बिश्नोई के खास गुरलाल बराड़ और उनके एक और मित्र, उनको भी गोली मारकर खत्म कर दिया गया। ये जो गुटों के बीच की आपसी रंजिश है, इसके बीच में CHANDIGARH का क्राइम रेट बढ़ता जा रहा है, CHANDIGARH पिसता जा रहा है, आम लोग घर से बाहर निकलने से डर रहे हैं। चाहे वो अभी आपको एक और उस घटना के बारे में बताता हूं।
टिकटॉक स्टार, CHANDIGARH में टिकटॉक स्टार की एक क्लब में था, वो बाहर गया था, वहाँ पर उसकी गोली मारकर हत्या कर दी गई। इसके बाद और भी कई घटनाएं हुई। सेक्टर 22 में, अ, शादी से, शादी के बीच में नोटों भरा बैग गायब कर दिया गया, लूटपाट, चलते हुए किसी से मोबाइल छीन लेना, ये सब रिकॉर्ड में है। पैसे वसूलना, ये सब आम हो चुका है CHANDIGARH में। कितनी घटनाएं गिनाऊं मैं आपको, आप रिकॉर्ड उठा के देखिए, आप महीने, एक महीने के अखबार देखिए, आपको पता चलेगा कि कितने रिकॉर्ड हैं, कितनी घटनाएं दिन प्रतिदिन हो रही हैं। अभी पता नहीं चलता CHANDIGARH में कि किस वक्त क्या घटित हो जाए। बात ये नहीं है कि CHANDIGARH में क्राइम पर लगाम नहीं लगाई जा रही, बात ये है कि कितनी देर और लगेगी CHANDIGARH जैसे केंद्र शासित प्रदेश में, जहां सब कुछ है, लिमिटेड जनता है, कैसे कंट्रोल कर पाना, ये इतना इजी है यहाँ पर कंट्रोल कर पाना, फिर भी CHANDIGARH पुलिस कहाँ पे मात खा रही है। प्रशासन, वीपी सिंह बदनौर ने, प्रशासक ने इसके ऊपर अहम कुछ दिन पहले अहम बैठक भी बिठाई, जिसमें कई बड़े मुद्दे रख पर बात हुई, जैसे CHANDIGARH में क्राइम होते ही बॉर्डरों को लॉक कर देना, वहाँ पर नाकेबंदी होना, CHANDIGARH पुलिस कर रही है अपनी कार्रवाई, पर जनता सवाल पूछती है कहाँ कमी छूटी जा रही है पुलिस की ओर से। CHANDIGARH पुलिस का स्लोगन दिया जाता है कि वी केयर फॉर यू, पर आम आदमी त्योहारों के सीजन में घर से बाहर निकलने में डर रहा है। एक तो कोरोना, ऊपर से क्राइम, दोनों का क से मतलब निकलता है और दोनों ही इतने घातक हैं कि व्यक्ति के जान पर आ बनती है। वह CHANDIGARH की जनता की ओर से CHANDIGARH पुलिस, CHANDIGARH प्रशासन, अब बात अगर मैं CHANDIGARH प्रशासन की करूं, एमसी करूं, congress, bjp, आम आदमी पार्टी छोटे-छोटे मुद्दों को लिए आए दिन धरने प्रदर्शन करती है। क्या कभी किसी पार्टी ने क्राइम को रोकने के लिए जागरूकता अभियान चलाए? क्या पुलिस ने क्राइम को रोकने के लिए जागरूकता अभियान चलाए? ये बहुत ही अहम मुद्दे उठते हैं। शहर में जहाँ से क्राइम पनपता है वहाँ के युवाओं को कैसे मोटिवेट किया जा सकता है, क्या इसके ऊपर कभी काम करा जा सका है? यहाँ पर ध्यान देने की ज़रूरत है। इस चीज़ पर ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है कि कैसे किसकी गद्दी पर राज किया जाए, कैसे किसकी गद्दी को नीचे ढहा जाए।
पिछड़ रही है CHANDIGARH की पुलिस और एसएसपी जो CHANDIGARH में नए एसएसपी आए हैं, उनके आने के बाद तो और क्राइम रेट बढ़ा। उनके आने के टाइम लोगों ने उम्मीदें बांधी थी कि क्या अब CHANDIGARH बहुत वेल सेटल हो जाएगा, क्राइम रेट बहुत कम हो जाएगा। बहुतों की, लोगों की बहुत उम्मीदें थी, पर अभी सब नेस्तो नाबूद होता जा रहा है। आए दिन गोलियां बरसी, बरसाई जा रही हैं, हैं। लोगों की जो मानसिकता है वो किस हद तक सड़कों पर खून करते हुए दिखाई दे रही है वो आम आदमी बखूबी जानता है। CHANDIGARH पुलिस को, CHANDIGARH प्रशासन को एकजुट होकर इसके ऊपर ध्यान देना चाहिए। लोगों की सुरक्षा सबसे अहम है। आज के समय में एक बुजुर्ग महिला रोड पर चलती है तो उसको ये डर रहता है कि कहीं उसके हाथ से फ़ोन ना छीन लिया जाए, कहीं उसके गले से चैन ना छीन ली जाए। ये छोटी-छोटी वारदातें CHANDIGARH को बदनामी की और बदनामी की गहरी खाई में धकेलती जा रही हैं। बाकी CHANDIGARH प्रशासन, CHANDIGARH पुलिस इस पर कड़ी लगाम लगाए और नए कदम उठाए, किस तरह से इसको क्राइम को रोका जा सकता है उस पर ध्यान दे, जिसकी वजह से CHANDIGARH के लोग, CHANDIGARH के नागरिक अपने आप को सेफ समझें। और CHANDIGARH पुलिस जहां भी दिखाई दे, हर व्यक्ति, हर CHANDIGARH का आम नागरिक उनको सल्यूट करे, डर के ना भागे। बाकी मैं आपसे इस वक्त अलविदा लेता हूं, फिर लौटूंगा आपके लिए कुछ बड़ी अहम खबरें लेकर। तब तक के लिए धन्यवाद।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।